Hello everyone and welcome back to my channel my classroom. My classroom नहीं, आपका क्लासरूम। जी हाँ, ये आप सभी का क्लासरूम है जहाँ हम पढ़ते हैं हिंदी और English और फर्स्ट स्टैंडर्ड से ऑलमोस्ट टेंथ स्टैंडर्ड तक, not almost but tenth standard तक। तो आज की, जैसे कि आपको पिक्चर देखकर पता ही चल गया है कि आज हमारा जो क्लास होने वाली है ये क्लास है हमारी क्लास सिक्स की और हमारी बुक है Sparrow. लेकिन उससे पहले हम देखेंगे कि आज हम Sparrow में कौन सा लेसन या पोम पढ़ने वाले हैं। अरे अरे, ये लड़का कहाँ खड़ा है? उम्म, ऐसे लगता है इसके पीछे बहुत सारी बुक्स हैं और शायद ये कुछ कुछ बच्चे यहाँ बैठकर पढ़ भी रहे हैं। लेकिन ये कौन सी ऐसी जगह हो सकती है जहाँ पर बहुत सारी बुक्स रखी हैं? कुछ गेस करिए। चलो, आपको गेस नहीं करना है तो कोई बात नहीं, मैं ही बता देती हूँ। ये Library. और Library एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप बहुत कुछ पढ़ते हैं, सीखते हैं और बहुत कुछ पढ़ सकते हैं। और हर चीज़ के बारे में आपको अगर नॉलेज या उसके बारे में जानना है तो आप कहाँ जा सकते हैं? वो जगह है ये Library. ये Library, और इस Library में आपको हर जगह के बारे में पता चल जाए। तो Library में आपको हर जगह हर चीज़ के बारे में आप पता कर सकते हैं। तो कैसे, चलिए पढ़ते हैं पहले ये एक पोम। तो ये जो पोम है ये लिखी है Barbara A Huff ने। पहले हम पोम पढ़ते हैं और बाद में जो पोम है Library बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि Library में क्या होता है, क्या हम वहाँ पढ़ सकते हैं, क्या हमें वहाँ सीखने को मिल सकता है, हम किस चीज़ के बारे में Library में जाकर सीख सकते हैं या पढ़ सकते हैं या उसके बारे में नॉलेज ले सकते हैं। It looks like any another it looks like any other building when you pass it on the street, made of stone, glass and marble, made of iron and concrete. But once inside you can ride a camel or a train, visit Rome, Siam or Nome. It looks like any other building. तो ये जो Library है ये दूसरी आम बिल्डिंग की तरह ही दिखाई देती है। When you pass it on the street, मतलब जब भी आप इसके पास से निकलते हो, पास इट मतलब इसके पास से आप गुजरते हो, तो जो Library है ये आपको बिल्कुल एक आम बिल्डिंग जैसी ही दिखाई देती है। Made of stone, glass and marble, और ये भी पत्थर से, ग्लास से और मार्बल से बनी होती है। Made of iron and concrete, और आयरन मतलब लोहा और कंक्रीट। कंक्रीट क्या होता है? कंक्रीट होता है जब किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए कुछ सीमेंट और उसमें छोटे-छोटे से पत्थर, कुछ सैंड, वो सब मिलाकर जब उसका एक पेस्ट जैसा बनाया जाता है यानी वो पत्थर या ईंटों को चिपकाने के लिए आपस में जिससे एक दीवार बन जाए उसको कहते हैं कंक्रीट। सो, जो बिल्डिंग है वो सिर्फ एक आम बिल्डिंग जैसी ही नज़र आती है। But once inside you can ride a camel और a train, visit Rome, Siam और नोम। यहाँ पर जो हमारी लेखिका है वो कहती हैं बट एक बार जब आप इसके अंदर जाते हो, चाहे आप camel, you can ride camel और अ ट्रेन, तो मतलब उसके बाद आप कैमल की सवारी कर सकते हो, ट्रेन की सवारी कर सकते हो। विजिट रोम, सियाम और नोम। और अगर आप चाहो तो रोम घूम सकते हो, सियाम घूम सकते हो और नोम घूम सकते हो। अब इन बातों का क्या मतलब है बच्चों? इन बातों का ये मतलब है कि अगर आपको रोम के बारे में जानना है, अगर आपको सियाम के बारे में जानना है, अगर आपको नोम के बारे में जानना है कि ये क्या है, कौन सी कंट्री है, कहाँ है, कैसे होते हैं कंट्री, या वहाँ रहने वाले लोगों के बारे में आपको जानना है, तो आप लाइब्रेरी जाइए, बुक उठाइए और उसमें आपको, या आपको कैमल के बारे में पता करना है, ट्रेन के बारे में पता करना है, ट्रेन कैसी होती है, कब बनी थी, कब इसका आविष्कार हुआ था, इन सब के बारे में आप कहाँ पर पढ़ सकते हैं? आप लाइब्रेरी में पढ़ सकते हैं। मतलब लाइब्रेरी में वो सभी बुक्स आपको मिल जाती हैं जहाँ भी आपको जिसके बारे में आपको पता करना होता है या पढ़ना होता है। जैसे अगर आपको रोम के बारे में पता करना है कि रोम कहाँ है, वहाँ रहने वाले लोगों की लैंग्वेज क्या है, वहाँ रहने वाले लोगों का ऑक्यूपेशन क्या है या प्रोफेशन क्या है, वो क्या करते हैं, वहाँ की धरती कैसी है, वहाँ की लैंग्वेज कैसी है, ये सब आपको लाइब्रेरी के अंदर पता चल जाएगा। फील अ हरिकेन, तो विजिट रोम, सियाम और Nome, feel a hurricane, feel a hurricane, meet a king, learn to sing, how to bake a pie, go to sea, plant a tree, find how airplanes fly, train a horse and of course have all the dogs you would like, see the moon, a sandy dune. अब यहाँ लेखिका दोबारा हमें बताती है फील अ हरिकेन। अब जैसे ही आप रोम, सियाम, नोम इन सब के बारे में पढ़ोगे, फील अ हरिकेन, या आपको तो आपके ब-, एक सीवियर स्टॉर्म, मतलब आपको हरिकेन जो होता है कि जब बहुत ज़्यादा बहुत तेज़ी से हवा चलती है, बहुत तेज़, उसको कहते हैं हरिकेन, यानी, आ, स्टॉर्म जैसे, यानी तूफान आ गया है। तो इस तूफान से यहाँ मतलब है कि जब आपको किसी भी चीज़ के बारे में जिज्ञासा होती है, कुछ चीज़ जानने के बारे में, और आपके अंदर जो वो एक तूफान होता है कि मुझे इस चीज़ के बारे में पता करना है, तो वो सब आप कहाँ पता कर सकते हैं? लाइब्रेरी में जाकर। Meet a king, learn to sing, आपको किसी राजा के बारे में जानना है, यानी उस राजा से मिलना है, तो आप लाइब्रेरी जाइए। लर्न टू सिंग, आपको कोई गाना सीखना है, गाना कैसे गाया जाता है, तब आप लाइब्रेरी जाइए, आपको वहाँ उस तरह की बुक्स मिलेंगी जिसमें आप सीख सकते हैं। How to bake a pie, क्या आपको पाई यानी बिस्किट, केक कुछ ऐसा बनाना सीखना है तो भी आप लाइब्रेरी जाकर वहाँ उस रेसिपी की बुक ढूंढ सकते हैं, यानी कुकरी बुक आप ढूंढ सकते हैं और वहाँ पर आप सीख सकते हैं। Go to sea, plant a tree. अब अगर आपको समुद्र के बारे में सीखना है तो भी आप उससे रिलेटेड बुक्स आप आपको मिल जाएंगी, यानी जनरल नॉलेज की बुक्स। प्लांट अ ट्री, एक ट्री कैसे उगता है उसके बारे में सीखना है तो भी आपको लाइब्रेरी में मिल जाएगा। Find how airplanes fly, train a horse and of course have all the dogs you would like. तो फाइंड how, अब एरोप्लेन कैसे उड़ता है, अगर आपको ये एक जिज्ञासा है, ये आपको जानने, जानना है कि कैसे एरोप्लेन कैसे उड़ता है, वो नीचे क्यों नहीं गिरता है, तो भी आपको इसके बारे में कहाँ मिलेंगे बुक्स? लाइब्रेरी में। Train a horse, train a horse का मतलब है अगर आपको, आ, आपको पास कोई घोड़ा है और आप उस घोड़े को ट्रेन करना चाहते हैं कि घोड़ा आपकी बातें माने, and of course have all the dogs you would like. और सपोज आपके पास आपको पेट डॉग अच्छे लगते हैं, आपके पास पेट है, डॉग है या कैट है, कुछ भी है, और आपको उसके बारे में जानना है, आपको उसे सिखाना है कि आपको उसे कैसे, कैसे आप उसको सिखाएं कि वो आपका जो पेट डॉग है या हॉर्स है वो आपकी बात माने, तो भी आप एक बुक लाइब्रेरी से ले सकते हैं, वहाँ पढ़ सकते हैं। See the moon, a sandy dune. अब मून कैसा होता है, मून के बारे में आपको जानना है। सैंडी ड्यून, सैंडी ड्यून होता है यानी जो जब जो डेजर्ट होता है, यानी जो रेगिस्तान होता है, वहाँ रेत के बहुत बड़े-बड़े पहाड़ होते हैं और उन रेत के पहाड़ को जो है हम कहते हैं सैंडी ड्यून। सैंडी मतलब सैंड से बना हुआ और ड्यून मतलब रेत का पहाड़। अगर आपको चंद्रमा के बारे में जानना है, आपको रेत के पहाड़ के बारे में जानना है, तो कहाँ मिलेगा सब? ऑफ कोर्स The Library में। एवरीथिंग और catch a whooping pike. Everything that books can bring you will find inside those walls. A world is there for you to share when adventure calls. You cannot tell its magic by the way the building looks, but there is wonderment within it, the wonderment of books. See the moon, a sandy dune, और कैच अ हुपिंग पाइक। अब अगर आपको चंद्रमा, सैंडी ड्यून और कैच अ हुपिंग पाइक का मतलब है एक बहुत बड़ी यानी पाइक होती है एक सी वाटर फिश, यानी जो समुद्र में रहने वाली फिश है। अगर आपको उसके बारे में भी जानना है तो कहाँ मिलेगा आपको? लाइब्रेरी में। Everything that books can bring you will find inside those walls.
अब हर वो चीज़ जो आपको जाननी है, समझनी है, वो कहाँ मिलेगी आपको? You'll find inside those walls, यानी उन वॉल्स के अंदर, यानी उस लाइब्रेरी में। World is there for you to share when adventure calls. और लाइब्रेरी एक पूरा एक वर्ड है। जब आपको व्हेन एडवेंचर कॉल्स मतलब कि जब आप किसी चीज़ के बारे में सीखना और समझना चाहते हैं और अब वो सीख समझकर आप दुनिया के साथ, सबके साथ शेयर करना चाहते हैं। You can not tell its magic by the way the building looks. पर जैसी ये बिल्डिंग दिखाई देती है उससे आपको ये नहीं लगता है कि ये कोई मैजिक हो, होता है यहाँ पर। But there is wonderment within it, the wonderment of books. But यहाँ पर क्या होता है, वंडरमेंट मतलब होता है फीलिंग ऑफ सरप्राइज। मतलब आप सरप्राइज हो जाओगे कि आपको कुछ भी जानना है, किसी भी चीज़ के बारे में आपको जानना चाहते हो, वो सब आपको लाइब्रेरी की बुक्स में मिल जाएगा। लाइब्रेरी यानी जहाँ पर आप वो बुक्स उठाकर पढ़ सकते हो, उस चीज़ के बारे में जान सकते हो। And the wonderment of books, और बुक्स की दुनिया में खो सकते हो और बुक्स की दुनिया से बहुत सारा आप जो सरप्राइज आपको मिलेगा, आपको आश्चर्य होगा कि कैसे इतनी सारी चीज़ें आप एक within the walls you can learn. तो ये है हमारा The Library का मैजिक, एक्चुअली बुक्स का मैजिक। तो आई होप बच्चों की आपको बुक से आप कितना कुछ सीख सकते हो और आपको ज़रूर कोई ना कोई बुक अपनी रेगुलर जो आपकी कोर्स बुक होती है उनके अलावा भी कोई बुक पढ़नी चाहिए, चाहे वो स्टोरी बुक हो या आपको जो भी कुछ जान सकते हैं, आप लाइब्रेरी जाइए और वहाँ से एक बुक एक महीने में कम से कम ज़रूर पढ़िए और आप देखेंगे आपकी नॉलेज कितनी बढ़ गई है। तो चलिए मैं ये पोम यहीं ख़त्म करती हूँ और इसके अगले वीडियो में इसके शेयर करूँगी मैं इसकी जो कॉम्प्रिहेंशन है, एक्सरसाइज है, वो सब। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक अगर प्लीज़ आपको समझ में आता है तो ही मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले चैनल में वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।